Good morning everyone, welcome to civil services study. जून का अंतिम दिवस है आज, 30 जून है लास्ट डेट, और ये प्रैक्टिस टेस्ट है इंडियन पॉलिटी का, ठीक है। और प्रैक्टिस सेट नंबर है 567 UPPCS के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, थोड़ा तीव्र गति से चलिएगा, बड़े बड़े स्टेटमेंट है। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत के राष्ट्रपति को संविधान के अनुच्छेद 352 के अंतर्गत निम्नलिखित में से किन आधारों पर आपातकाल की घोषणा करने की शक्ति प्राप्त है, बताइए। युद्ध, बाहरी आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह या आंतरिक अशांति। इसमें से एक शब्द नहीं है, ठीक है, और वो है आंतरिक अशांति, इसको हटा दिया गया है। युद्ध है, बाहरी आक्रमण है, सशस्त्र विद्रोह है, तो दो से सारा एलिमिनेट हो जाएगा, 1, 3 और 4 इसका आंसर हो जाएगा। तो भारत के संविधान में एक संशोधन हुआ था, 44वां संविधान संशोधन 1978, इसके द्वारा अनुच्छेद 352 में संशोधन करके आंतरिक अशांति शब्द को हटा दिया गया और सशस्त्र विद्रोह, ठीक है, उसकी जगह प्रतिस्थापित कर दिया गया। भारत के राष्ट्रपति को संविधान के अनुच्छेद 352 के तहत युद्ध, बाहरी आक्रमण, सशस्त्र विद्रोह, ठीक है, इनके आधार पर आपातकाल की घोषणा करने की शक्ति प्राप्त है। तो नहीं है क्या आंतरिक अशांति। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रपति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो सही है? 4 स्टेटमेंट है, इनमें से केवल एक ही सही होगा, पढ़िए इनको जरा। देखिए एलिमिनेशन मेथड अपनाएंगे, इसमें जो सबसे कमज़ोर स्टेटमेंट होगा उसको पकड़ेंगे और उत्तर सही जो है वो अपने आप मिल जाएगा। तो पकड़िए शब्दों को, ढूंढिए। संसद के किसी राष्ट्रपति से रिलेटेड है, संसद के किसी सदन में अपना संदेश भेज सकता है, अपना संदेश नहीं भेज सकता। देखिए संदेश तो भेज ही सकता है वो, ठीक है। संसद के सदनों को आहूत नहीं कर सकता, आहूत भी कर सकता है और संदेश भेज सकता है, ना संदेश भेज सकता है ना आहूत कर सकता है, गलत है। पहले वाला करेक्ट हो गया। वह संसद के दोनों सदनों को संबोधित कर सकता है और उनका सत्र आहूत कर सकता है और सदनों के, ठीक है, संसद के किसी सदन में अपना संदेश भी भेज सकता है। तो पहला वाले करेक्ट है, बाकी तीनों के तीनों गलत है। यह है ना, जैसे संसद के जो सदन लोकसभा राज्यसभा, तो उनका किसी साधारण विधेयक पर जो मतभेद हो जाता है तो दोनों की संयुक्त बैठक बुलाता है, तो सत्र आहूत उसी की बात हो रही है। तो भारत का राष्ट्रपति समय पर, ठीक है, संसद के दोनों सदनों की बैठक बुलाता है और जहां उसे उचित स्थान लगता है, ठीक है। लेकिन संसद के दोनों सदनों की अंतिम बैठक और जो उसकी अगली बैठक है, उन दोनों बैठक के बीच में क्या होना चाहिए, 6 महीने का अंतराल होना चाहिए। 6 महीने का अंतर जो है नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक बैठक ये बुलाई गई, अब अगली बैठक जो बुलाएगी इसके बीच में 6 महीने से ज़्यादा का अंतर नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो जहाँ भी उसे उचित लगता है स्थान, उस पर वो संसद के दोनों सदनों की बैठक बुला सकता है। तो ये जो बैठक आएगी, इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? इसकी अध्यक्षता करेगा लोकसभा का अध्यक्ष। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा यह नियम बना दिया गया कि राष्ट्रपति के लिए कैबिनेट के निर्णय को मानना बाध्य होगा? कौन सा था वो? बयालीसवां संविधान संशोधन। तो बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा अनुच्छेद चौहत्तर में संशोधन किया गया और यह स्पष्ट रूप से निर्धारित किया गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना है, उससे रिलेटेड निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? संसद के किसी भी सदन में संविधान के उल्लंघन के आधार पर इसे प्रारंभ किया जा सकता है, इसे किसे महाभियोग को, ठीक है, मतलब बिल लोकसभा में ले जाओ या राज्यसभा में ले जाओ, कोई बंदिश नहीं है। ऐसा नहीं है कि लोकसभा बड़ी हो गई, ठीक है, या राज्यसभा के सदस्य कम है, लोकसभा के ज़्यादा हैं तो लोकसभा में पहले आएगा। मनी बिल नहीं है, ये किसी में भी आ सकता है। इस आशय से प्रस्ताव पर संसद के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर होने चाहिए। एक चौथाई एक तिहाई है, एक चौथाई ही है। और इस आशय के प्रस्ताव को सदन की कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से पास होना चाहिए, ये भी सही है। इस आशय का प्रस्ताव कम से कम तीन दिन की लिखित सूचना के आधार पर लिया जाएगा। तीन दिन बहुत कम है, चौदह दिन है, ठीक है। तो भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग के आरोप को प्राथमिकता देने का प्रस्ताव एक प्रस्तावन में निहित है, जिसे लिखित रूप से कम से कम चौदह दिनों की पूर्व सूचना, ठीक है, चौदह दिन पहले बताना पड़ेगा राष्ट्रपति को अगर आप उसके खिलाफ महाभियोग लाने जा रहे हैं तो, ठीक है, तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन, आठ दिन नहीं। देखिए, इसमें सदन के कुल सदनों की संख्या के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर भी होने चाहिए। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। राष्ट्रपति द्वारा अध्यादेश जारी करने की शक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद किसमें निहित है? ठीक है, यहाँ प्रश्न कुछ और है, लेकिन कैसी शक्ति है वो अध्यादेश जारी करने की राष्ट्रपति की? भारत का राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकता है, वो कैसी शक्ति है उनकी? वो है उनकी विधायी शक्ति। तो देखिए, राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकते हैं और अध्यादेश तभी लागू किया जाएगा जब संसद में अवकाश की स्थिति हो, और यह उनकी जो है विधायी शक्ति है। अनुच्छेद 123 के तहत भारत के राष्ट्रपति अध्यादेश जारी कर सकते हैं और राज्यों के राज्यपाल अनुच्छेद 213 के तहत, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य।
इसका उत्तर तो पता ही होगा आपको, ठीक है, विधान परिषद के निर्वाचित सदस्य। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद चौवन, ठीक है, राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल के सदस्यों द्वारा होता है, जिसमें संसद के दोनों सदनों अर्थात राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य तथा दिल्ली, पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा का निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं और कोई नहीं लेता। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है जिसमें शामिल होते हैं। प्रश्न छठे प्रश्न की तरह ही है, पूछने का तरीका थोड़ा सा चेंज है। संसद के सभी सदस्य नहीं, ये तो उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। संसद एवं विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, विधान परिषद नहीं है, एलिमिनेट कर दीजिए। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद चौवन के अनुसार राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचन मंडल के सदस्यों के आधार पर होता है, जैसा आपको पता चल गया है अभी, जिसमें संसद के दोनों सदनों अर्थात राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, दिल्ली, पुदुचेरी केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं लेते। क्लियर। प्रश्न क्रमांक संख्या एट पर आ जाइए। भारत में राष्ट्रपति चुनाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। राष्ट्रपति चुनाव के लिए एक उम्मीदवार के नामांकन पत्र पर कम से कम 50 मतदाताओं के प्रस्तावक और 50 मतदाताओं के अनुमोदक के रूप में हस्ताक्षर होने चाहिए। राष्ट्रपति चुनाव में निर्धारित सुरक्षा राशि सिक्योरिटी डिपॉजिट कितना है? पच्चीस हज़ार रुपये। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए पच्चीस हज़ार रुपये लोकसभा के लिए, राष्ट्रपति के लिए तो पंद्रह हज़ार रुपये से काम चल जाएगा सिक्योरिटी डिपॉजिट। तो गलत हो गया दूसरा वाला स्टेटमेंट, पहला वाला करेक्ट है तो ए हो जाएगा इसका आंसर। तो राष्ट्रपति पद के लिए एक उम्मीदवार के नामांकन को कम से कम पचास मतदाताओं के प्रस्तावकों के रूप में, पचास मतदाताओं के अनुमोदक के रूप में हस्ताक्षर होना चाहिए उस पर। प्रत्येक उम्मीदवार को भारतीय रिजर्व बैंक में पंद्रह हज़ार रुपये की जमानत राशि जमा करनी होगी और यदि उम्मीदवार मतदान के एक बटे छः भाग से भी कम मत प्राप्त करता है तो उसकी यह जमानत राशि जब्त हो जाएगी। ठीक है, पंद्रह हज़ार रुपये वापस नहीं मिलेंगे। तो राष्ट्रपति के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट पंद्रह हज़ार रुपये है, लोकसभा के लिए सिक्योरिटी डिपॉजिट है पच्चीस हज़ार रुपये, याद रखिएगा। भारत के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के कार्यालयों में रिक्त पदों के होने की स्थिति में निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन करेगा तब तक जब तक कि नया राष्ट्रपति नहीं आ जाए, उसका चुनाव नहीं हो जाता। तो ना राष्ट्रपति हैं, ना प्रेसिडेंट है, ना वाइस प्रेसिडेंट है, तो कौन बैठेगा गद्दी पर? लोकसभा का स्पीकर नहीं, लोकसभा में बहुमत दल का नेता नहीं, वरिष्ठतम राज्यपाल नहीं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अगर ये भी नहीं होंगे तो वरिष्ठतम न्यायाधीश कोई।
तो राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के कार्यालयों में चार रिक्तियों की घटना की स्थिति में जो है कौन कौन सी घटनाएँ, मृत्यु हो गई, पंजीकरण या निष्कासन हो गया प्रत्येक मामले में, ठीक है। भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनकी अनुपस्थिति में वरिष्ठतम न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति के कार्यों का निर्वहन तब तक करेंगे जब तक कि राष्ट्र नया राष्ट्रपति का चुनाव न हो जाए। आसान भाषा में समझे तो ये पद की रिक्ति मतलब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति किसी भी कारण हो सकती, विदेश जाना हो गया उनका, बीमार है, ठीक है, मृत्यु हो गई, पागल दिवालिया कुछ भी हो सकते हैं। तो राष्ट्रपति की जगह आएगा उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति भी नहीं है तो आएगा भारत का मुख्य न्यायाधीश, भारत का मुख्य न्यायाधीश भी नहीं है तो आएगा वरिष्ठतम न्यायाधीश। दसवां प्रश्न है, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता के उपरांत राज्यपाल द्वारा राष्ट्रपति शासन लागू करने की सिफारिश किसे की जाती है? तो राज्यों में लगाना है राष्ट्रपति शासन तो किसे सिफारिश करेगा राज्यपाल? राज्यों का राष्ट्रपति को ही करेगा। तो संवैधानिक तंत्र की विफलता से उत्पन्न आपातकालीन शक्ति में अनुच्छेद 356 के अनुसार यदि राष्ट्रपति को स्वयं या किसी राज्य के राज्यपाल की रिपोर्ट के आधार पर यह महसूस होता है कि यह महसूस होता है कि उस राज्य में संवैधानिक तंत्र जो है वो विफल हो गया है, तो राष्ट्रपति उस राज्य में संकटकालीन स्थिति की घोषणा कर सकता है, यानी राष्ट्रपति शासन की घोषणा कर सकता है। क्वेश्चन नंबर 11 पर आ जाइए। भारत के संविधान में एक आर्टिकल है वो है 352 का उपयोग अभी तक कितनी बार किया गया है? 352 की बात हो रही है, 360 की बात नहीं हो रही है। 352 बताइए। Indo Pak war, Indo China war, यानी बासठ में, 1971 में और 75 में, तीन बार इसका आंसर हो जाएगा सी। तो अब तक कुल तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल यानी अनुच्छेद तीन सौ बावन की घोषणा की गई है। सबसे पहले वर्ष उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन आक्रमण के द्वारा, भारत पर चीन आक्रमण के द्वारा, वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पर पाकिस्तान द्वारा, ठीक है, आक्रमण किया गया, और वर्ष 1975 में तत्कालीन कांग्रेस सरकार द्वारा आंतरिक अशांति की घोषणा की गई। ऊपर वाले दोनों में कुछ चीज़ सेम लग रही है, भारत पर आक्रमण किया गया, भारत ने किसी को नहीं छेड़ा, ठीक है। बासठ, इकहत्तर, पिछहत्तर याद रखिएगा। ये सन भी पूछ लेते हैं सीधे सीधा। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत वित्त आपातकाल लागू किया जा सकता है? तो ये है, क्या नाम है, तीन सौ बावन, ये है राष्ट्रीय आपात। तीन सौ छप्पन यह है राष्ट्रपति शासन, राज्यों में संवैधानिक तंत्र की विफलता हो जाए तो, और तीन सौ साठ में वित्त आपात लागू किया जा सकता है। तो संविधान के अनुच्छेद 360 के अनुसार यदि राष्ट्रपति को ऐसा आभास या समाधान हो जाए कि ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है जिससे भारत या उसके किसी भाग के वित्त स्थायित्व या वित्त साख खतरे में है, तो वह वह कौन, राष्ट्रपति वित्त आपातकालीन स्थिति की घोषणा कर सकता है। अभी तक ऊपर वाले की कृपा से ऐसी स्थिति भारत में पैदा नहीं हुई है।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। वर्तमान में जो राष्ट्रपति हैं अपने श्री रामनाथ कोविंद व्यक्तिगत रूप से भारत के कौन से क्रम के राष्ट्रपति हैं बताइए? तेरहवें हैं, सोलहवें हैं, पंद्रहवें हैं या चौदहवें हैं? चौदहवें नंबर के हैं, फोर्टीन्थ। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद व्यक्तिगत रूप से भारत के व्यक्तिगत रूप से भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं और भारत के पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के एकमात्र राष्ट्रपति थे जो दो बार राष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हुए थे, अर्थात राष्ट्रपति के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का ही है। 24 जनवरी 1950 से लेकर है 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक, यानी इंडो पाकिस्तान वॉर के पहले तक, ठीक है, क्योंकि मई के बाद ही हुआ था ना युद्ध तो। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 पर आ जाइए। प्रथम बार राष्ट्रीय आपातकाल से संबंधित अनुच्छेद तीन सौ बावन का उपयोग किस राष्ट्रपति द्वारा किया गया था? तो पहली बार आपातकाल कब लगा? वो लगा था जब पाकिस्तान ने भारत पर आक्रमण किया था, यानी उन्नीस सौ बासठ में। अब बासठ तक तो रहे हैं राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद भी, लेकिन मई तक रहे हैं वो, ठीक है। मई के बाद जो दूसरे राष्ट्रपति आए होंगे यानी डॉक्टर एस राधाकृष्णन, उनके समय हुई होगी यह घटना। तो भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर राधाकृष्णन ने पहली बार अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के कारण राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के आधार पर किया था। और इसके बाद बीबी गिरी द्वारा दूसरी बार अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग जो है भारत पाकिस्तान युद्ध के समय उन्नीस सौ इकहत्तर में किया था। देखिए एक त्रुटि हो गई है, ठीक है, उन्नीस सौ बासठ में इंडो चीन है, पाकिस्तान का है उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है, ऊपर नीचे हो गया है। चलिए, तो बीबी गिरी द्वारा दूसरी बार अनुच्छेद तीन सौ बावन का प्रयोग जो है भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर के समय किया गया था। और फ़खरुद्दीन अली अहमद के द्वारा जो है पहली बार उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल की घोषणा की गई थी। ठीक है, तो सबसे पहली बार कौन से हो गए? भारत चीन युद्ध के समय हो गए उन्नीस सौ बासठ में डॉक्टर राधाकृष्णन, फिर हो गए उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाकिस्तान युद्ध के समय वीवी गिरी, और फिर तीसरा हो गया उन्नीस सौ पचहत्तर में फ़खरुद्दीन अली अहमद। ठीक है, आंतरिक अशांति के आधार पर आपातकाल की घोषणा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी? भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी Pratibha Devi Singh Patil, option number A. तो भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति प्रतिभा देवी सिंह पाटिल थी। प्रतिभा देवी पाटिल वर्ष 2007 से लेकर 2012 तक भारत के राष्ट्रपति पद को शोभित किया था उन्होंने। एक जून 2019 को भारत की पूर्व राष्ट्रपति प्रतिभा देवी पाटिल विदेशियों को दिए जाने वाले मैक्सिको के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से उनको सम्मानित किया गया था। और उस सम्मान का बड़ा अजीब सा नाम है, वो है ऑर्डेन मैक्सिकाना डेल एग्वेला एजटेका। ठीक है, ऑर्डेन मैक्सिकाना डेल एग्वेला एजटेका यानी order of Aztec eagle. Pratibha Devi Singh Patil यह पुरस्कार पाने वाली भारत की दूसरी राष्ट्रपति बनी है। ठीक है, इससे पहले यह पुरस्कार किनको दिया जा चुका है? इससे पहले यह पुरस्कार भारत के दूसरे राष्ट्रपति डॉक्टर एस राधाकृष्णन को दिया गया था। तो पंद्रह प्रश्न थे इंडियन पॉलिटी के, इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। उन्नीस सौ बासठ में इंडो चाइना है और उन्नीस सौ इकहत्तर में है इंडो पाक। ठीक है, धन्यवाद।